भोजपूरी सिनेमा में एक के बाद एक सूपर हिट फिल्में देने वाले सूपर स्टार दिनेस लाल यादव निरहुआ अब पॉलिटिक्स में भी कदम रख चुके हैं। बिजेपी से चुनाव लर्चुके निरहुआ अपनी भोजपुडी फिल्मों में यूपी बिहार और जारखंड से लेकर नेपाल तक काफी पॉपुलर हैं। फिल्मों के अलावा दिनेस लाल यादव निरहुआ अक्ट्रेस अमरपाली दूबे के साथ अपने कथित रिलेशन्शिप की वज़ह से भी चर्चा में रहती हैं। हाला कि इस रिलेशन्शिप को लेकर इन दोनों ने कभी ओफिसियली एक्सेप्ट नहीं किया है। लेकिन ऐसा भी कहा जाता है कि इस से पहले निरहुआ एक और एक्ट्रेस के प्यार में पागल थे और तब वो सूपर स्टार नहीं थे। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो भुजपुरी फिल्मों में आने से पहले दिनेस लाले आदव अपनी म्यूजिक इल्बम और सोज के लिए काफी मशूर थे। और तब निरहुआ की हर इल्बम में एक हिरोईन नजर आती थी और उनका नाम था पूनम सागर। और तब ऐसा कहा जाता था कि दिनेस लाले आदव निरहुआ और पूनम सागर एक दूसरे के प्यार में पागल हैं। हलाकि इसके बाद निरहुआ का भुजपुरी केरियर एकदम उफान पर आ गया और धीरे धीरे पूनम सागर से दूर होते गएं। भुजपुरी फिल्मों में आने के बाद दिनेस लाले आदव धीरे धीरे एक्ट्रेस पाखी हिंगरे के नस्दीक आने लगे और इस दौरान ऐसा भी कहा जाता था कि खुद निरहुआ पाखी के प्यार में पागल थे। वैसे अगर बात करें एक्ट्रेस पूनम सागर की तो वो भी भुजपुरी फिल्मों में काम कर चुकी हैं। हाला कि अब निरहुआ राजनिती में भी काफी सक्रिये हो गए हैं और बीजेपी की सीट से अब वो सांसद भी हैं। अगर आप दिनेस लाली आदब निरहुआ के फैन हैं और उनको पसंद करते हैं तो हमें वीडियो के नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं।